अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा bakre ka bheja masala। बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश आज की बनाते हैं। चलिए सबसे पहले बकरे के भेजे साफ कैसे करते हैं मैं आपको बताती हूँ। तो उससे क्या बास नहीं आएगी, तो खाने में मज़ेदार लगेगा हमारा ये मसाला, भेजा मसाला। यहाँ पर मैंने लिए हैं दो भेजे, छोटे हैं आप देख सकते हैं। और हाँ, मैंने दो तीन पानी से इसे धो लिया था हल्के हाथों से। और ये ऊपर आप नर्व्स देख रहे हैं, तो ये आप जो रग कहिए, वेन कहिए, इसे आप निकाल सकते हैं हाथों की मदद से इसी समय, बट मैं यहाँ इस समय नहीं निकाल रही हूँ। पहले आप बॉईल करने के लिए पानी रख दीजिए। जब अच्छा खासा बॉईल हो जाए तो आधा या थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच यहाँ मैं सिरका डाल देती हूँ। एक बार चला लीजिए और ये जो भेजे रखे ये डाल दीजिए और इसे बॉईल होने दीजिए तकरीबन तीन मिनट तक। डेढ़ मिनट के बाद इसे पलट दीजिएगा भेजे को और डेढ़ मिनट पीछे की साइड भी पकने दीजिएगा, तो टोटल तीन मिनट हो जाएंगे ना। अच्छा, बात ये है कि आप ऊपर देख सकते हैं ये फेस फेस टाइप है, तो मैं बीच बीच में क्या कर रही हूँ, इन्हें निकाल रही हूँ, क्योंकि जब हम इसे है ना छन्नी से छानेंगे ना तो ये सारा फेस हमारे ये जो भेजे पक रहे हैं उनके ऊपर आके आ, जम जाएगा और उससे क्या स्मेल आ सकती है। तो ये जो ऊपर है ना ये इम्प्योरिटीज है। तो ये मैं सबसे पहले तो चूल्हा मैंने किया बंद क्योंकि तीन मिनट हो गए और मैंने थोड़ा सा ये फेंक दिया है, आप देख सकते हैं। तो ये ऊपर का फेस वाला ये पोर्शन हट गया। अब मैं इसे अच्छे से छान लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे भेजे प्रॉपरली मटन के भेजे छन चुके हैं। अब इसे हल्का ठंडा हो जाने दीजिए, गरम-गरम में तो आप हाथ भी नहीं लगा सकोगे, चटका लगेगा ना। तो जब अच्छा ठंडा थोड़ा कम्प्लीटली हो जाए तो ये देखो, ये जो ऊपर की जो नर्व थी ना उसे निकालना बहुत ज़रूरी है। ये जो आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये इसे निकाल निकाल कर आप फेंकते जाएं जितना आप निकाल सकें, जिस भी तरीके से आप निकाल लें। आप चाहें तो किसी टूथपिक की मदद ले सकते हैं अंदर अंदर नर्व निकालने के लिए, बट मैं तो उंगलियों से ही कर लेती हूँ क्योंकि मुझे बराबर दिख रहा है। उलट पलट करते जाएं, साइड वाइड चेंज करें, सो that ये जो रग है तो इसमें क्या होता है ना, जब हम पहले करते हैं ना तो उससे क्या जो हमारा भेजा है वो छूटने के बहुत चांसेस होते हैं। अभी यहाँ इस समय मैं कर रही हूँ तो मुझे फर्मली पता चल रहा है कि मैं क्या निकाल रही हूँ, तो मैं हमेशा इस समय कर रही हूँ। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कभी मैं स्टार्ट में कर देती हूँ थोड़ा, कभी थोड़ा इस समय करती हूँ, तो डिपेंड्स होता है। तो आप चाहें दोनों टाइम करें, बॉईल करने से पहले भी और बॉईल करने के बाद भी, या फिर आप बॉईल करने के बाद करें या बॉईल करने से पहले करें, ये टोटली आपकी चॉइस है। लेकिन निकालना ना भूलें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ये मैंने निकाल लिया और मैं पीसेस नहीं कर रही हूँ क्योंकि आप देख सकते हैं अच्छे खासे मोटे-मोटे पीस तो हैं ही, लेकिन आप चाहें एकदम बारीक पीस करना तो आगे जाके आप बारीक पीस कर दीजिएगा। अब फ्राई पैन लीजिए, उसमें अच्छा खासा तेल डाल दीजिए। मैंने मेरे हिसाब से डाला है। आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा डाल दीजिए और इसे हल्का तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए फास्ट आंच पर तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज की प्याज बारीक काट कर यानी कि छुंदा काट कर रखी है, इसे मैं डाल देती हूँ और फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए हल्का सा कलर चेंज होना शुरू ही होए बस वहां तक ही हमें इसे फ्राई करना है। जैसे हम पिंकिश कहते हैं ना, जब बस शुरू ही होती है फ्राई, जब हम लाल होने ही वाली होती है, बस शुरुआत में ही आपने इसमें डाल देना है दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। क्विकली इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, मैं वन फोर्थ कप जितना डाल रही हूँ क्योंकि प्याज जले ना ना। और इसे फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए ये अदरक लहसुन के पेस्ट को भी भून लीजिए। जब अच्छा भून जाए अदरक लहसुन का पेस्ट तो यहाँ पर दो बारीक कटे हुए टमाटर मैं डाल देती हूँ। वैसे मैंने छील निकाल ली है और इसको मैंने बारीक काट लिया। आप चाहें तो खुरच कर डाल सकते हैं, आप चाहें तो पीस कर भी डाल सकते हैं। मैं हमेशा बारीक काट कर ही डालती हूँ। इसे एक बार चला लीजिए। अब इसमें डाल दीजिए चुटकी भर नमक या नमक स्वाद अनुसार कहिए आप डाल सकते हैं, और आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए। मिक्स कर लीजिए, चूल्हा स्लो आंच करके इसे ढक कर दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक हमारे टमाटर नम नहीं हो जाते। ये देखिए दो तीन मिनट हो चुके हैं, टमाटर नम हो चुके हैं। तो इसमें बाकी के मैं मसाले डाल देती हूँ। तो यहाँ पर डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, वैसे मैं आधा आधा डाल रही हूँ क्यों इसके लिए दो बार डाल रही हूँ, आप देख रहे हैं। और इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा वन फोर्थ कप जितना पानी, चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए, इसे एक बार चला लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके ढक कर ये मसालों को पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता और मसाले भून नहीं जाते। मैं हल्का सा और तेल डाल रही हूँ और इसे ढक देती हूँ। चलिए कुछ देर में तो अच्छा खासा तेल छूट चुका है, आप देख सकते हो, और अच्छे से भून चुका है मसाला। तो मैं एक बार चला लेती हूँ। इसके अंदर थोड़ा सा आप डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच जितना कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश कर कर डाल दीजिए। और ये जो भेजा साइड पर रखा है बॉल करा हुआ, ये डाल दीजिए। मैं पीसेस नहीं कर रही हूँ क्योंकि एज इट इज़ आप देख सकते हैं अच्छे खासे पीसेस हुए हुए हैं। मैं थोड़े थोड़े बड़े रख रही हूँ। हल्के हाथ से चला लीजिए, थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। अब आप देख सकते हैं तो बड़े भी हैं इनमें पीसेस और छोटे भी हैं, तो मैं वैसे ही रखती हूँ और मैंने कोई काटा नहीं है, आप देख सकते हैं जब बॉईल हुए थे बस वही पीसेस हैं। तो आप चाहें तो आप भी वैसा कर सकते हैं, या फिर आप उस समय बॉईल होने के बाद जब आप रग निकाल लें, नर्व निकाल लें तो बारीक काट लीजिएगा। अब ये टोटली आपके ऊपर है। अब इसमें मैं थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देती हूँ बारीक कटी हुई, और थोड़ा सा हरा धनिया डालकर तीन चार मिनट तक दम पर पकने दीजिए स्लो आंच पर ढककर। जब तीन चार मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा bheja masala fry. आप चाहें तो इसे रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। मुझे नमक परफेक्ट लगा तो मैंने एडजस्ट नहीं किया है, उसी समय जो डाला था बस वही। तो आप अगर चाहें तो एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए क्या बढ़िया सा एकदम ऐसे लग रहे हैं, थोड़े बड़े हैं थोड़े छोटे पीसेस, तो अच्छा लग रहा है, थोड़े दिख भी रहे हैं, थोड़े से चटनी टाइप भी लग रहे हैं, तो मुझे ऐसे बड़े पसंद है। अगर आपको बड़े बड़े पीसेस पसंद है आप बड़ा ही रखिएगा, पीसेस तीन चार कर दीजिए। और छोटा पीसेस इससे ज़्यादा छोटे अच्छे लगते हैं तो स्पेटुला की मदद से उससे आप तोड़ते जाएंगे ना, तो ये तो इतने मुलायम है कि एक एक जैसे आप तोड़ेंगे वो टूटते जाएंगे। जितना आपने बारीक करना है आप स्पेटुला से करते जाइएगा। तो चलिए अब इस रेसिपी में हरी मिर्ची और लाल मिर्ची का इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।